नमस्कार दोस्तों, जय हिंद आप सभी को। तो आज हम लोग इस वीडियो में आए हैं एक ही कारण के लिए। तो गाइज़ आप लोग जानते होंगे कि दिल्ली के जो एमसीडी चुनाव है, ठीक है, तो उसी का एमसीडी चुनाव पे बीजेपी और आम आदमी पार्टी के अंदर एक बहुत बड़ी एक फाइटिंग चल रही है। और गाइज़ और एक बात मैं आप लोगों को बताती हूँ, जैसे फाइटिंग भी जैसे चल रही है, और वैसे आज सेवन दिसंबर है, और आज की सेवन दिसंबर में क्या है अगर आपको नहीं पता है तो मैं आप लोगों को याद कर देता हूँ। आज है इंडियन आर्म्ड जो भी फ्लैग डे है वो आज है। तो राजनाथ सिंह तो आपको जानते होंगे, ठीक है गाइज, आप लोग तो राजनाथ सिंह जी को जानते होंगे। तो ये जो इंडियन आर्म फ्लैग डे है ना, इसी फ्लैग डे में एक ऐप लॉन्च किया गया या एक साइट भी लॉन्च किया गया। तो पहले बार जैसे किया गया था साइट लॉन्च, और वहाँ पे बहुत सारे लोग कंट्रीब्यूट किया, यानी पैसे दिया। तो वो सब पैसे कहाँ जाते हैं, जो भी देश के जनता है जो आर्मी में था या इंडियन आर्म्ड पुलिस में था, तो वो सब लोगों के अंदर ये सब जो भी मिलता है ना, ये सब वहाँ पे उनको अलाउ कर दिया जाता है। तो ये तो बहुत एक अच्छी बात है, क्योंकि ज़िंदगी में जो भी होता है वो अच्छे के लिए होता है, और जो नहीं होता है वो भी कैसे होता है मुझे पता नहीं। लेकिन दोस्तों और एक बात मैं कहना चाहती हूँ, देखिए आज बहुत मुझे अच्छी भी लग रही है, क्योंकि दिल्ली का जो एमसीडी चुनाव है वहाँ पे दोस्तों मुझे जो लगता है ना कि आम आदमी पार्टी तो वो तो ज़रूर जीतेंगे, ये तो कंफर्म है, क्योंकि वो उसको जीतना ही होगा, क्योंकि narendra modi ji जैसे जो भी काम कर रही है, बार बार बोल रही है कि डबल इंजन जैसे हमारे सरकार काम कर रही है, देश की युवा को अच्छी तरफ से रोज़गार में शामिल कर रही है, सभी लोगों को पढ़ाई वढ़ाई तो वो सब दूर की बात, सभी को नौकरी दे रही है, बहुत अच्छी बात कर रही है। तो ये बहुत एक अच्छी बात है, बहुत एक अच्छी कोशिश भी है। लेकिन आप एक बार समझो गाइज, ये जो narendra modi ji, ठीक है, narendra modi ji जो बात कर रही है, क्या ये सही में हो रही है? तो आइए आपको थोड़ा सा बात में याद कर देता हूँ। गाइस आप लोगों को पता होंगे कि 2018 के, देखिए अभी हमारे इस तरफ विंटर की सीज़न है, तो विंटर की सीज़न जैसे ही हो रही है तो ऐसे आसपास आप देख सकते हो सभी जगह पे जैसे मस्टर्ड होते हैं, ठीक है, जिससे हम लोग तेल जिसको बोलते हैं मस्टर्ड ऑयल, तो ये सब मस्टर्ड पहले तो खेतों में ऐसे भाव होते हैं और उसके बाद उनके ही मस्टर्ड फ्लावर आप यहाँ पे देख सकते हैं गाइज। तो विंटर की सीज़न है और मुझे याद आ गई कि इसी टाइम विंटर की सीज़न पर हमने खुद दिल्ली की जंतर मंतर पर मैं खुद गया था वहाँ पे। और जाने के बाद गाइज़ क्या बताऊँ, और उसी जंतर मंतर पे बैठ के मैं प्रोटेस्ट भी किया था, तभी बहुत लोग आया था। और आज वो दोस्तों एक साल भी हो गया sscgd 2018 की आवाज़ आज एक साल हो गया, लेकिन कोई हमें कुछ एक भी एक मदद भी नहीं किया था। तो जो भी जैसे हो रही है वो बहुत गलत हो रही है और मैं जो बोलने की कोशिश कर रहा हूँ वो पहले तो आप एक बार सुन लीजिए। ऐसे जो काम कर रही है और हो रही है ये बहुत गलत बात है, क्योंकि आगे भी बहुत सारे लोग आते हैं और बहुत सारे लोग भी सपोर्ट किया था, लेकिन अभी तक कंफर्म नहीं हुआ, ठीक है। और हमारे उसी दिन को आज एक साल भी हो गया और एक साल होने के बाद भी वो अभी तक पेंडिंग में अटक गया। तो दिल्ली का जो N C B, M C D जो, जो भी चुनाव है वहाँ पे तो आप लोग जानते होंगे कि जैसे दिल्ली में जो आम आदमी पार्टी है, ठीक है, आप, तो वो तो बहुत अच्छी तैयारी के साथ, क्योंकि वो जीतने वाला है और उससे बहुत खुशी भी हो गए, क्योंकि modi ji का जो भी टाइम है ना वो अब आ गई है, क्योंकि उसे अब रिजेक्टेड बहुत सारे लोग कर रही है और देश की जितने सारे युवा है वो भी कर रही है। तो देखिए sscgd 2018 वाले की एक बार देखो बात, क्योंकि उन लोगों को अभी तक joining नहीं मिला और भाई कितने 2018 से 22 हो गया, अभी तक कोई joining लेटर भी इशू नहीं कर रही है सरकार। तो ये बहुत एक गलत बात है और कितने देर तक सरकार करेंगी, तो बहुत सारे तो देश की जितने सारे युवा है ऑल इंडिया से मैं बोल रही हूँ, तो बहुत सारे लोग एक ही बात और एक ही टैग हैशटैग को ट्रेंड करने की कोशिश कर रहे हैं। वो हैशटैग क्या है कि नो वोट नो joining, अगर joining नहीं तो वोट भी नहीं है, ठीक है। तो ये है मेन बात। तो गाइस सभी लोग चाहते हैं कि हम, हमें रोज़गार मिले और हम लोग नौकरी करेंगे, देश की जो भी इकोनॉमी है उसको अच्छी तरफ से क्वालिटी के साथ ऊपर की तरफ लेकर जाएंगे। ऐसे बात बहुत लोग सोचते हैं और बहुत बोलते भी हैं, लेकिन कोशिश तो लोग बहुत करते हैं, लेकिन अभी तक क्यों नहीं ऐसा हो रही है मुझे पता नहीं है। तो शायद ऐसे गाइज आप लोगों को क्या लगता है, आप सब लोग कमेंट ज़रूर करें और कमेंट करने के बाद वो भी आप लोगों को ज़रूर बताने की कोशिश करें। मैं देखता हूं कि हमारे जो भी प्रोसेस है भाई S S C GD 2018 की आज कितने दिन हो गया। मैं खुद वहाँ पे गया, अटेंड किया, वो जो, जो भी प्रोटेस्ट थी वो सारे प्रोटेस्ट मैंने अटेंड किया था और अटेंड करने के बाद भी अभी तक हमें कुछ भी आता पता नहीं है। गाइस अभी मैं हमारे गांव के जो खेत है वहाँ पे मैं आ गया हूँ और इस तरह भी मैं आने के बाद एक वीडियो रिकॉर्ड कर रही हूँ। तो गांव की जो भी वे है आप देख सकते हैं, ये देखिए रास्ते, और ये तो मैंने बताया था आप लोगों को, और ये है वीट जिसको गेहूँ कहते हैं। तो ऐसे भाव ये होते हैं और इस तरफ से ट्रैक्टर जा रही थी इसलिए खेत के अंदर तो ऐसे भाव यहाँ पे हो गई।
तो गाइज़ जो भी जैसे भी हो रहा था वो बहुत गलत हो रही है, लेकिन हमारे जो भी भाई जैसे प्रोटेस्ट करने के तरीका और जैसे भी जो करना है, क्योंकि अभी तक सेंट्रल में या जो भी सरकार बैठे हैं उनको याद आएगी, अब ज़रूर याद आएगी देश की युवा की वोट के लिए उनको ज़रूर याद आएगी, क्योंकि वो ज़रूर चाहेंगे नहीं हारेंगे, ठीक है। हारने की कोई नहीं चाहते, सब लोग जीतने की कोशिश करते हैं, लेकिन कुछ कुछ उनके कारण, उनके गलती की वजह से ऐसे काम हो रही है। तो modi ji आप एक बार देखो कि दिल्ली की जो एमसीडी चुनाव है वहाँ पे तो आप जीतेंगे, और उसके बाद गुजरात की इलेक्शन जब आएंगे तभी भाई खेला स्टार्ट हो जाएगी। तब modi ji, अमित शाह जी और राजनाथ सिंह सब जाओगे, आपकी जहाँ जगह है ना, तो सब जाओगे वहाँ पे। तो रेडी हो जाओ। और क्या बताऊँ, इससे अच्छा खुशी तो और नहीं मिलते हैं, क्योंकि आपको दर्द कहाँ है वो आपको ज़रूर पता चलेगी। कैसे एक स्टूडेंट की, बेरोज़गार स्टूडेंट की कितने दर्द है वो आपको सब कुछ पता चलेगी। आप कितने दिन से sscgd 2018 वाले जो मेडिकल फिट कैंडिडेट है, इनको कितने दिन से आप चक्कर लगा रही हो, ये आपको पता चलेगी। और आप जो रोज़गार मेला में बार बार बोल रहे हो ना, 71,000, 69,000 कैंडिडेट को रोज़गार मेला में उन लोगों को अपॉइंटमेंट लेटर मैंने हाथ पे रख दिया, तो आखिर वो सब कहाँ गया, कहाँ उनका सिलेक्शन कहाँ पे हो रही है, टोटल कितने सिलेक्शन हुआ, एक बार तो एक लिस्ट तो बताओ, हाँ कहाँ जाते हैं ये सब। तो ऐसे करके भाई लोग जहाँ पे आप लोग ना जैसे लोगों को जो भी बता रही हो वो सब लोग आपको विश्वास करते हैं और ऐसे करके वोट देते हैं। तो ये जो काम हो रही है ये बहुत गलत बात है, मैं तो बताऊंगी। और आप हम जैसे लोगों को क्या सोच क्या रखे हो, हाँ इतने दिन से हम लोग मेहनत कर रहे हैं, और भाई मेहनत करते करते अगर थक भी जाते हैं ना तब भी आप एक बार नहीं देखोगे। ये है आपकी सरकार, कितने दिन से मेहनत कर रही है, कितने बार आप लोगों को बता रहे हैं कि modi ji प्लीज़ एक बार हेल्प करें, हेल्प करें, आप एक बार सपोर्ट ज़रूर करें, तो एक भी बार आप नहीं सुन रही हो। और हैशटैग में तो ट्विटर में ट्रेंड भी हो रहा था, तो तब भी आप एक बार भी सपोर्ट नहीं कर रही हो। गाइस ऐसे बहुत ही गलत होते हैं हमारे साथ और बहुत गुस्से भी आते हैं। क्यों ऐसे करते हैं modi ji मुझे पता नहीं। देश की बेरोज़गार, आप बोलते हैं डबल डबल रोज़गार, डबल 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 इंजन के जैसे सरकार चल रही है, है ना, आपकी तो बात है ना, डबल सरकार डबल इंजन के जैसे काम कर रहे हैं, बहुत तेज़ी से काम कर रहे हैं, और भी बहुत कुछ बात आपने बताया था। तो जो भी रोज़गार दे रही हो आप कहाँ दे रही हो? आगे जो ये तो बात अब आपके हाथ में, क्योंकि आप देश की बे, बेरोज़गार युवा के साथ जैसे काम किया था, ठीक है, आप देश की बेरोज़गार के साथ जैसे किया था modi ji, आपको वैसे ही मिल जाएगी। तो शायद ये बहुत एक लंबी वीडियो था और आप लोगों ने इतना प्यार और सपोर्ट दे रही हो, तो ये बहुत अच्छी बात है गाइज़। और मेरा ये जो गांव है, ये गांव आपको कैसे लगा प्लीज़ गाइज़ आप कमेंट ज़रूर करें। और अभी ये देखिए पूरे गांव ही गांव और चारिदिक में एकदम ये मस्टर्ड की जो भी फ्लावर है, ये विंटर की सीज़न में ही होता है। तो ये आपको कैसे लगे आप प्लीज़ एक बार कमेंट ज़रूर करें और आसपास की व्यू भी एक बार आप देख लीजिए, बहुत ही अच्छे लगते हैं जब ऐसे करके एक फ्लावर होते हैं। और ये भी हमारे गांव है, ठीक है। तो धन्यवाद modi ji को भी धन्यवाद। और आज है सेवन दिसंबर, तो आज सेंट्रल आर्म्ड फ्लैग डे सभी को पता होंगे। तो जो भी साइड सरकार ने इंक्लूड करेंगे वो एकदम पहले तो वेरीफाई करो, उसके बाद ही अगर आपको जो भी मर्ज़ी है देश की सेना के लिए देने के लिए, तो प्लीज़ आप एक बार देख देना, ठीक है। तो बाय बाय गाइज़ और गुड बाय, मुलाकात होगी आपको दूसरे एक वीडियो के साथ। तब तक यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करके हमारे साथ ज़रूर ज़रूर रहे। Good bye. और एक बात मैं कहना चाहती हूँ आप लोगों को, ठीक है, कि 2015 वाले भाई बार बार कमेंट कर रही हो, कमेंट करो, कोई फ़ायदा बात नहीं, ज़रूर सब कुछ होंगे। और देखिए अभी हमारे इस तरफ गांव में पानी नहीं है, इसलिए यहाँ पे जो भी बकरी वकरी सब लोग आते हैं चराते हैं। और आज के लिए वीडियो इतना से थी, मुलाकात होगी दूसरे वीडियो पर, उसके बाद देखिए बाय बाय, गुड बाय। किया भाई अभी तक नहीं हुआ।